नमस्कार दोस्तों, आज एक और पारिवारिक कहानी में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है, बेटे बहू के द्वारा अपमानित बूढ़े पिता ने लिया ऐसा कठोर फैसला कि बेटे बहू के ऊपर आसमान गिर पड़ा। अगर आप इस कहानी का पहला, दूसरा और तीसरा भाग सुनना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, एंड स्क्रीन और कार्ड तीनों जगह पर दे दूँगी और साथ में कमेंट बॉक्स में पिन भी कर दूँगी, तो आप वहाँ से भी जाकर सुन सकते हैं। अगले दिन ओल्ड एज होम में प्रोग्राम की सारी व्यवस्था हो चुकी थी। अमर ने सुमी को तोहफा दिया। सुमी ने वह साड़ी पहन ली। सभी लोगों के घर वाले आ रहे थे। उन्हें देखकर सुमी ने अमर से कहा, मुझे नहीं लगता मेरे बेटी और बेटा आ जाएँगे। मैं चलकर अंदर की व्यवस्था देख लेती हूँ। तुम रुको सुमी, शायद तुम्हारे बच्चे आ जाएँ। सुमी वहाँ से चली गई। अमर को उसके लिए बहुत दुख हो रहा था। कुछ देर बाद एक गाड़ी आकर रुकी। उसमें से रवि विकास अपनी पत्नियों के साथ नीचे उतरे। तीनों बच्चे भी साथ थे। गाड़ी से उतरते ही तीनों दादाजी दादाजी कहते अमर की ओर दौड़े। अमर भी उनसे लिपट गया और उन्हें गले लगा लिया। दोनों बेटे और बहू अमर के सामने आए। अमर ने उन्हें देखा और जाने लगा तो विकास ने कहा, हम सबको माफ़ कर दीजिए पापा, मैं जानता हूँ हम में से कोई भी आपकी माफ़ी के लायक तो नहीं है, लेकिन फिर भी हम सब अपने किए के लिए शर्मिंदा हैं। क्या फिर से कोई नया ड्रामा है ये? अमर ने कहा। नहीं पापा, इस बार कोई ड्रामा नहीं है, हमारी आँखें खुल चुकी है। हमने आपको बहुत दुख दिए, बेइज्जत किया, लेकिन बदले में आपने हमेशा हम सबको प्यार दिया। बस इसी ने हम सबका दिल पिघला दिया। हमें माफ़ कर दो पापा। रवि ने अमर के हाथों को पकड़ कर कहा, हाँ पापा जी, हम सबको माफ़ कर दीजिए। दोनों बहुओं ने अमर के पैरों में गिरते हुए कहा, अरे अरे, ये क्या कर रही हो तुम दोनों? घर की लक्ष्मी ऐसे पैरों में? ना बेटी, तुम्हें अपनी गलतियों का एहसास हुआ वही काफ़ी है। मैंने तुम सबको माफ़ किया, आओ अंदर चलते हैं। अमर ने दोनों बहुओं को उठाते हुए कहा। पापा ये लो। विकास ने डिब्बा अमर की ओर बढ़ाकर कहा, ये क्या है? अमर ने कहा, आपको माँ के हाथ की बनी खीर बहुत पसंद है ना? माँ तो अब नहीं रही, इसलिए हम चारों ने मिलकर इसे आपके लिए बनाया है। विकास ने कहा। अमर ने सुना तो उसकी आँखों में आँसू भर आए। उसने सोचा भी नहीं था कि बच्चे इतना बदल जाएँगे। उन्होंने मुस्कुराते हुए डिब्बा लिया और खोलकर सूंघते हुए कहा, हाँ खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। तुम सब अंदर हॉल में चलो, मैं आता हूँ। सभी अंदर चले गए। अमर खीर का डिब्बा लेकर ऑफिस की ओर आया और सुमी के पास आकर उसे अपने साथ बरामदे में ले आया। क्या बात है अमर? सुमी ने कहा। मेरे बच्चे मुझसे मिलने आए हैं सुमी, और उन्होंने अपने किए के लिए मुझसे माफ़ी भी मांगी है।
और ये देखो, मेरे लिए अपने हाथों से बनाकर ये खीर भी लाए हैं, अमर ने खुशी से भर कर कहा। मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है अमर, सुमी ने सोचते हुए कहा। कैसी गड़बड़? अमर ने कहा। इस तरह अचानक उनका अच्छा बन जाना मेरे मन में शक पैदा कर रहा है। अमर, अगर उन्हें अपनी गलती का एहसास होता तो आज तुम यहाँ नहीं होते, सुमित्रा ने कहा। कैसी बातें कर रही हो सुमी, बच्चे सच में बदल चुके हैं, देखो मेरे लिए खीर लाए हैं, अमर ने कहा। ज़रूर उन लोगों ने इस खीर में कुछ ना कुछ मिलाया है, सुमी ने कहा। बस सुमी, बहुत हो गया, तुम उन पर शक करती ही जा रही हो। कोई बच्चे अपने माता पिता के साथ इतना घिनौना काम क्यों करेंगे, अमर ने गुस्से से कहा। मैं सच कह रही हूँ अमर, जैसा उन्होंने बर्ताव किया है उसे देखते हुए मैं उन पर भरोसा नहीं कर सकती। आज से पहले तो वो लोग कभी कुछ नहीं लेकर आए, फिर आज अचानक, सुमी ने कहा। मुझे अपने बच्चों पर भरोसा है, अमर ने कहा। अमर की बात सुनकर सुमी ने उसके हाथ से खीर का डिब्बा लिया और कहा, अगर ऐसा ही है तो फिर इसे मैं खा लेती हूँ। अगर तुम्हारे बच्चे सच्चे हुए तो मुझे कुछ नहीं होगा। ये क्या पागलपन है सुमी? अमर ने उसे रोकना चाहा, लेकिन तब तक सुमी खीर के डिब्बे को मुंह में लगा चुकी थी। उसने आधी खीर खाई और बाकी डिब्बा फेंक दिया ताकि अमर न खा सके। उसकी आंखों में नमी उतर आई तो अमर ने उसके चेहरे को अपने हाथों में लेकर कहा, बच्चे सच में बदल चुके हैं सुमी। सुमी ने अमर की आंखों में देखा और कहा, अगर वो बदल चुके हैं तो मुझे तुमसे हारने का ज़रा भी दुख नहीं होगा अमर। अमर सुमी को वहां छोड़कर अंदर चला गया और सुमी की नज़र ज़मीन पर बिखरी खीर पर चली गई। सभी मुख्य हाल में अपने परिवारों के साथ बैठे थे। अनुज ने स्टेज पर आकर सबका अभिवादन किया। सुमित्रा और अमर मुख्य अतिथि थे, इसलिए वहीं कुछ लोगों के साथ स्टेज पर बैठे थे। अमर के घर वाले बिल्कुल सामने बैठे थे और मुस्कुरा रहे थे। अनुज ने वर्षगांठ पर लेकर सबसे बातें की और फिर अमर से कहा, अंकल, मैं चाहता हूँ आज आप हम सबसे कुछ शब्द कहें। अमर अपनी जगह से उठकर माइक के पास आए और अपना गला साफ करके कहने लगे, सबसे पहले तो मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप सब इस खुशी में शामिल हुए। वहाँ मौजूद मैं सभी बच्चों से एक सवाल करना चाहता हूँ, ऐसी क्या मजबूरी थी कि आप लोगों ने अपने माँ बाप को यहाँ रहने के लिए भेज दिया? अमर का सवाल सुनकर सभी खामोश हो गए। कुछ की गर्दन झुक गई तो कुछ इधर उधर झांकने लगे। ये सब देखकर अमर ने कहा, शायद इसका जवाब आपके पास नहीं होगा। एक दंपत्ति की ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत पल वो होता है जब उनके जीवन में एक संतान आती है। बड़े नाजों से वह दंपत्ति उसे पालता है, पोसता है, उसकी हर ख्वाहिश को पूरी करता है, खुद भूखा रहकर अपने बच्चों को खिलाता है।
एक पिता दिन रात कड़ी मेहनत करता है ताकि उसके बच्चे सुख से रह सकें, उन्हें अच्छी शिक्षा दिलाता है। बच्चे बड़े होते हैं तो उनके जिम्मेदार बनने में माँ बाप मदद करते हैं, उसकी शादी करा देते हैं और सोचते हैं कि हम अपनी जिम्मेदारियों से मुक्त हुए, अपने लिए जिएंगे। लेकिन वही बच्चे जिनके लिए उन्होंने इतना कष्ट उठाया, उन्हें ऐसी जगहों पर भेज देते हैं। जिन माँ बाप ने उन्हें जन्म दिया, अच्छी ज़िंदगी दी, उन्हीं माँ बाप की ज़िंदगी को ये जहन्नुम बना देते हैं। माँ बाप अपने बच्चों से कुछ नहीं मांगते, हमेशा यही चाहते हैं कि उनके बच्चे खुश रहें, आबाद रहें। लेकिन वही बच्चे ये भूल जाते हैं कि एक दिन उन्हें भी माँ बाप बनना है और इस दौर से गुजरना है। बच्चों के हिसाब से देखा जाए तो एक उम्र के बाद माँ बाप किसी काम के नहीं रहते हैं, वे बच्चों पर बोझ बनने लगते हैं। आज मैं बताता हूँ उन बूढ़े माँ बाप का तुम्हारी ज़िंदगी में क्या रोल है। बूढ़े होने के बाद वो इतने सक्षम नहीं होते कि घर के कामों में या बाहर के कामों में आपका हाथ बटा सकें, लेकिन ये बुज़ुर्ग आपके घर के सिक्योरिटी गार्ड होते हैं। इनके भरोसे आप अपना घर छोड़कर जा सकते हैं। ये आपके घर के माली होते हैं, वो पौधे जिन्हें देखने तक की आपको फुर्सत नहीं होती, उन्हें ये अपने बच्चों की तरह सींचते हैं, बार बार आपको गलतियाँ करने से रोकते हैं। इसलिए नहीं कि उन्हें आपसे परेशानी है, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो जानते हैं कि उन गलतियों से आपको भारी नुकसान हो सकता है। आपके बच्चे जब आपके साथ खेलना चाहते हैं तब आप इतने व्यस्त होते हैं कि उनसे पीछा छुड़ाने के लिए उन्हें महंगे खिलौने मोबाइल हाथ में पकड़ा देते हैं, लेकिन वही ये बुज़ुर्ग उनके साथ खेलते भी हैं और उन्हें अच्छी शिक्षा भी देते हैं। हाँ, बढ़ती उम्र के साथ बुज़ुर्गों की सोचने समझने की शक्ति कम होने लगती है, लेकिन फिर भी वो आपकी परेशानी आपके चेहरे से भांप लेते हैं। लेकिन बच्चे कभी अपने माँ बाप की ज़रूरतों को नहीं समझ पाते। एक फाइव स्टार होटल में खाना खाकर वेटर को पाँच सौ रुपये टिप देना उन्हें मामूली लगता है, लेकिन वही अपने पिता के टूटे चश्मे को सही कराने का खर्चा उन्हें फालतू लगता है। एक बुज़ुर्ग अपने बच्चों से लजीज खाना या महंगे कपड़े नहीं चाहता है, बल्कि इस उम्र में वो अपने बच्चों के साथ और प्यार चाहता है। लेकिन वो इतना बदनसीब हो जाता है कि उनके बच्चों के पास उनके लिए थोड़ा भी वक्त नहीं होता। भगवान हर जगह नहीं हो सकते, इसीलिए उन्होंने माँ बाप बनाए। लेकिन भगवान के इन अवतार माँ बाप को ये बच्चे पैरों की धूल समझ लेते हैं। बचपन में चलते चलते जब तुम लड़खड़ाते थे तो पिता तुम्हारी उंगली थाम कर तुम्हें सहारा देते थे। फिर आज जब बुढ़ापे में उनके कदम लड़खड़ाते हैं तो उनका हाथ पकड़कर उन्हें सहारा देने के बजाय उन्हें घर से निकाल देते हैं। बचपन में जहाँ माँ बाप ने मेहनत करके तुम्हें अच्छा खाना और अच्छा सामान दिया, तो फिर आज उन्हीं माँ बाप के लिए तुम्हारे पास दो वक्त का खाना और एक जोड़ी कपड़ा क्यों नहीं है? माफ़ करना, भावनाओं में बह गया, लेकिन मैं आज खुश हूँ कि मेरे बच्चे यहाँ हैं। अपनी गलतियों का इन्हें एहसास हुआ और ये आज यहाँ चले आए। मैंने फैसला किया है कि मैं इन्हें वो संपत्ति दे दूँगा जिनके ये हकदार हैं।
एक पिता होने के नाते मैं इनके लिए सब करना चाहता हूँ, इन्हें हर सुख देना चाहता हूँ। इनके प्यार के सामने वो कागज़ के टुकड़े कुछ भी नहीं हैं। कहकर अमर रुक गया। सामने बैठे उसके बेटों ने ये बात सुनी तो उनका दिल बैठ गया। रवि ने फुसफुसाते हुए कहा, ये हमने क्या कर दिया भैया? पापा हम सबसे इतना प्यार करते हैं और हमने उनके साथ ये सब किया। हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई भैया, बहुत बड़ी गलती हो गई। विकास की आंखों से आंसू बहने लगे। अमर ने आगे कहना शुरू किया, अंत में मैं अनुज और सुनिधि जी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने हम सबको ये छत दी, जीने की वजह दी। सामने बैठे बच्चों से कहना चाहूँगा कि माँ बाप कभी बोझ नहीं होते हैं। इनके प्यार और साथ से आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी, बस ज़रूरत है इन्हें समझने की। किसी को मेरी बातों से ठेस पहुंची हो तो माफ़ी चाहता हूँ। अमर ने हाथ जोड़े और अपनी कुर्सी की ओर बढ़ गए। वहाँ सामने बैठे सभी बुजुर्गों की आंखें नम थी और बच्चों के सर शर्म से झुके हुए थे। उन सबको अपने किए पर बहुत पछतावा था। प्रोग्राम खत्म होने के बाद सभी खाना खाने लगे। आज सभी बच्चे अपने अपने पेरेंट्स के साथ थे, उन्हें अपने हाथों से खिला रहे थे। कोई आंखों में आंसू लिए अपने किए की माफ़ी मांग रहा था तो कोई गले लग गिले सिकवे भुला रहा था। खाने के बाद यहाँ आए सभी बच्चों ने अनुज से बात की और अपने अपने माँ बाप को घर ले जाने लगे। अनुज और सुनिधि भी बहुत खुश थे। सभी एक एक करके जा रहे थे। अमर बरामदे में खड़ा था, तभी उसके दोनों बेटे और बहू वहाँ आए। विकास ने कहा, पापा वो खीर। माफ़ करना बेटा, इतने प्यार से तुम लोग मेरे लिए खीर लेकर आए और मैं उसे खा ही नहीं पाया। अमर ने कहा। विकास और रवि ने चैन की सांस ली और अमर का हाथ पकड़कर कहा, हम लोगों को माफ़ कर दो पापा, हम सब ने आप लोगों का बहुत दिल दुखाया है। चलिए पापा घर चलिए, वो घर जो आपका अपना है, हमें आप चाहिए, वो घर नहीं। हाँ पापा, भैया सही कह रहे हैं, आज आपकी बातों ने हम सबकी आंखें खोल दी। चलिए पापा घर चलते हैं, रवि ने कहा। बेटों के प्यार देखकर अमर की आंखें भर आई। उसने कुछ दूर खड़ी सुमी को आवाज़ लगाकर अपने पास बुलाया और कहा, देखो सुमी, मैंने कहा था ना मेरे बच्चे बदल गए हैं, ये मुझे घर ले जाना चाहते हैं। मैं बहुत खुश हूँ सुमी, तुम खामा खा इन पर शक कर रही थी। हाँ, सुमी ने दर्द भरी मुस्कान के साथ कहा और अगले ही पल उसे उल्टी हुई और वह ज़मीन पर जा गिरी। उसके मुंह से खून निकला देखकर अमर हक्का बक्का रह गया। सुमी की बिगड़ती हालत देखकर अमर उसे हॉस्पिटल लेकर गया। उसके पीछे पीछे अनुज, सुनिधि और उनके बच्चे भी चले आए। सभी इमरजेंसी वार्ड के बाहर खड़े थे। अमर के तो जैसे प्राण ही निकल चुके थे। एक ज़िंदगी में उसे कितनी मुश्किलें देखने को मिल रही थी। डॉक्टर सुमी की जान बचाने में लगे थे। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर आया और अमर से कहा, किसी ने उनके खाने में जहर मिलाया है, उनकी हालत अभी बहुत ख़राब है, डॉक्टर्स कोशिश कर रहे हैं, बाकी सब ऊपर वाले के हाथ में है। सुनकर अमर की हिम्मत टूट गई और उसने भरे हुए स्वर में कहा, जहर? हाँ जहर, लेकिन उनके खाने में जहर कहाँ से आया? वैसे ये तो पुलिस केस बनता है, आप चाहे तो कंप्लेन कर सकते हैं, डॉक्टर ने कहा।
कैसे भी करके उन्हें बचा लीजिए डॉक्टर, अनुज ने कहा। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, कहते हुए डॉक्टर वापस अंदर चला गया। अमर के शरीर में तो जैसे जान ही नहीं रही थी, वह शून्य सा खड़ा था। विकास और रवि अपनी अपनी पत्नियों के साथ वहीं खड़े थे। डॉक्टर की बात सुनकर विकास अमर के पास आया और कहा, पापा, खीर में जहर था? अमर ने सवाल किया। पापा, मैं आपको सब सच बताता हूँ, विकास ने हकलाते हुए कहा। खीर में जहर था या नहीं? अमर ने सख्ती से कहा। I am sorry पापा, हम लोग बहक गए थे। निवास की बातों में आकर हमने ऐसा कर दिया, लेकिन वो खीर सुमित्रा आंटी खा लेंगी हमें नहीं पता था, विकास ने रोते हुए कहा। सटाक, अमर ने खींचकर एक थप्पड़ विकास को मारा। सारे माहौल में शांति छा गई। अमर ने दर्द से भर कर कहा, शर्म आती है मुझे तुम लोगों को अपना बेटा कहते हुए। अपने नापाक इरादों को पूरा करने के लिए तुम लोग इतना गिर गए हो कि तुमने एक मासूम की जान लेने का पाप किया। क्यों किया ऐसा? अपने ही पिता को मारने की शादी सिर्फ कुछ पैसों के लिए? अनुज ने अमर को संभाला तो अमर बच्चों की तरह रो पड़ा और कहने लगा, देखो अनुज, क्या किया है इन लोगों ने। सुमे मुझसे कहती रही कि उसे इन लोगों पर यकीन नहीं है, लेकिन मैं ही इनके प्यार में अंधा हो गया था। आज इनकी वजह से वो इस हालात में है। मैं इन लोगों को कभी माफ़ नहीं करूँगा। कह दो इनसे कि मेरी नज़रों से दूर हो जाएं, मुझे इनकी शक्ल तक नहीं देखनी है। अमर की बात सुनकर दोनों बेटे उनके पैरों में आ गिरे और फूट फूट कर रोने लगे। रवि ने रोते हुए कहा, हमसे बहुत बड़ा पाप हुआ है पापा, ऐसा पाप जो माफ़ी के लायक नहीं है। हम आपको समझ ही नहीं पाए थे, हमारी वजह से आज ये सब हो रहा है। हमें माफ़ कर दो पापा, हमें माफ़ कर दो। अमर ने पैरों से दोनों को छिटकते हुए कहा, माफ़ कर दूं? तुम दोनों इंसान नहीं बल्कि हैवान हो। तुम्हें किसी की जान लेने का हक किसने दे दिया? क्या पैसा इतना बड़ा है कि अपने ही पिता की जान लेने को आतुर हो जाओ तुम लोग? रवि उठा और हाथ जोड़ते हुए कहा, हाँ पापा, नहीं है हम इंसान कहलाने लायक। हमने जो किया है उसकी कोई माफ़ी भी नहीं है। सुमित्रा आंटी सटाक, अमर ने एक तमाचा रवि को मारते हुए कहा, अपनी गंदी जबान से नाम मत लो उसका। अगर आज उसे कुछ हुआ तो मैं तुम दोनों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। निकल जाओ यहाँ से, दूर हो जाओ मेरी नज़रों से। अमर की बात सुनकर दोनों भाई आंसू बहाते रहे। पश्चाताप की आग के में दोनों सुलग रहे थे। जब तक उन्हें अपने पिता का प्यार समझ आया तब तक बहुत देर हो चुकी थी। दोनों को खामोश देखकर उनकी पत्नियां उनके पास आईं और बड़ी बहू ने विकास से कहा, चलो यहाँ से, या और बेइज्जती करवानी बाकी है। बड़ी बहू को देखकर छोटी ने कहा, हूँ, मरती है तो मर जाए, हमारी बला से हमें क्या, चलो यहाँ से, बहुत सुन ली इनकी बकवास। रवि और विकास ने एक दूसरे की ओर देखा और फिर दोनों ने अपनी अपनी पत्नियों को थप्पड़ जड़ दिया। दोनों ये देखकर अवाक रह गईं और विकास ने बड़ी बहू से कहा, खबरदार जो एक और शब्द अपने मुंह से निकाला, बकवास ये नहीं बल्कि तुम दोनों कर रही हो। काश ये हाथ पहले उठा देते तो आज हम लोगों को ये दिन नहीं देखना पड़ता। देवता जैसे हमारे पिता के लिए हमारे मन में जहर घोलने वाली तुम लोग थी।
कहते हुए रवि ने जैसे ही दोबारा मारने के लिए हाथ उठाया तो अनुज ने आकर रोक लिया और कहा, औरत पर हाथ उठाना कहाँ की मर्दानगी है? ये औरत नहीं है, औरत के नाम पर कलंक है। इनकी बातों में आकर हम भाइयों ने अपने पिता को इतना दुख दिए, दर्द दिए और ये आज भी इन्हें कोस रही हैं, रवि ने कहा। लेकिन इनसे ज़्यादा कसूर तो तुम दोनों का है। इनके लिए तुम्हारे पिता ससुर थे, लेकिन तुम्हारे तो पिता थे ना, फिर तुम लोगों ने अपने मन में इतनी नफरत क्यों बना ली? सुनिधि ने कहा। रवि और विकास दोनों ही चुपचाप सुनते रहे। उनमें एक भी शब्द बोलने की हिम्मत नहीं बची थी। अंदर ही अंदर अपना जुर्म उन्हें कुरेद रहा था। ये सब देखकर अमर को अपने सीने में हल्का सा दर्द महसूस हुआ और वे खांसते हुए बेंच पर आ बैठे। दोनों भाई उन्हें संभालने को जैसे ही आगे बढ़े, अमर ने हाथ आगे कर उन्हें रोक दिया। सुनिधि ने उन्हें बोतल से पानी पिलाया तो अपनी बुझी सी आवाज़ में कहने लगे, ये दोनों मेरे बच्चे नहीं हैं, फिर भी इन दोनों ने हमेशा मुझे पिता का दर्जा दिया। बिना किसी शिकायत के इन्होंने हम सब की मन से सेवा की, लेकिन तुम सब मेरे अपने होते हुए भी मेरे दुश्मन निकले। जाओ, चले जाओ यहाँ से, मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगा। जानते हो क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता कि दुनिया वालों को अपनी औलाद से भरोसा उठ जाए। जाओ, खुश रहो, आज से तुम्हारा पिता तुम सबके लिए मर चुका है। अमर की बात सुनकर चारों वहाँ से मुँह लटकाए चले गए। अमर की आंखों से आंसू बह निकले। अनुज और सुनिधि उनके सामने आ बैठे और उनके हाथों को अपने हाथों में लेकर कहने लगे, फिक्र मत कीजिए अंकल, उन्हें कुछ नहीं होगा। ऊपर वाला भी कैसे कैसे खेल दिखाता है अनुज, मेरे ही बच्चों ने आज मुझे इस जगह लाकर खड़ा कर दिया। अमर ने रोते हुए कहा, आप अकेले नहीं हैं अंकल, मैं आपके साथ हूँ, सुनिधि आपके साथ है और हमारी सुमी आंटी वो भी आपके साथ है, अनुज ने कहा। दोनों वहीं अमर के साथ बैठे रहे। शाम होने को आई, लेकिन सुमी की हालत में कोई सुधार नहीं हुआ। कुछ देर बाद डॉक्टर ने आकर कहा कि सुमी खतरे से बाहर है। सबकी जान में जान आई। सुनिधि ने अनुज से चाय लाने को कहा। दोपहर से अमर ने कुछ नहीं खाया पिया था। अनुज चाय ले आया। सुनिधि के जिद करने पर अमर ने दो घूंट चाय पिया और फिर अनुज से कहा, बेटा तुम और सुनिधि अब घर जाओ, दोपहर से यहीं हो, थक गए होंगे, घर जाकर आराम करो। और फिर सुनिधि बिटिया का भी इस हाल में यहाँ रहना ठीक नहीं है, जाओ तुम दोनों घर जाओ, सुमी का ख्याल रखने के लिए मैं यहाँ हूँ। ठीक है अंकल, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप मुझे फ़ोन कर देना, मैं तुरंत आ जाऊँगा। ये मेरा फ़ोन रखिए आप। अनुज ने अपना दूसरा छोटा फ़ोन उन्हें देकर कहा। रात में मैं और अनुज आपके लिए खाना लेकर आ रहे हैं, अपना ख्याल रखिएगा, सुनिधि ने कहा। अरे नहीं बेटा, मुझे भूख नहीं है, अमर ने कहा। वो सब मैं जान रही हूँ, आप आंटी का ख्याल रखिएगा, हम लोग आते हैं, सुनिधि ने कहा। अमर ने सुना तो उसकी आंखों में नमी उतर आई और उसने सुनिधि को अपने पास बुलाकर सीने से लगाते हुए कहा, भगवान तुम्हें खुश रखे, तुम दोनों बच्चों पर कभी कोई आँच न आए। सुनिधि और अनुज मुस्कुराए और अमर से अपना ध्यान रखने को बोलकर चले गए। डॉक्टर से परमिशन लेकर अमी सुमी को देखने आईसीयू में आया। सुमी बेहोश लेटी थी। उसकी हालत देखकर अमर को बहुत दुख हुआ।
वह उसके पास पड़ी कुर्सी पर आराम से बैठ गया और सुमी का हाथ अपने हाथ में लेकर कहने लगा, मुझे माफ़ कर दो सुमी, मैंने तुम्हारी बात का भरोसा नहीं किया। अपने बच्चों को समझने में मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई सुमी, गलती हो गई। उन्होंने बहुत बुरा किया, शायद मेरी परवरिश में ही कोई खोट रहा होगा जो आज उनके मन में मुझे लेकर इतनी नफरत भर चुकी है। उनकी नफरत ने आज तुम्हें किन हालातों में ला दिया, इसके लिए मैं उन्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा सुमी, कभी नहीं। जिंदगी में कभी ना हारने वाला अमरनाथ आज अपने बच्चों से हार गया। सुमी अपने बच्चों से हार गया। तकलीफ तकलीफ के आंसू अमर की आंखों से गिरकर सुमी का हाथ भिगोने लगे, लेकिन सुमी बेसुध पड़ी थी। सुमी की हालत में कोई सुधार नहीं था। नर्स के कहने पर अमर बाहर आकर बैठ गया। शाम होने लगी। अमर वहीं बेंच पर बैठे बैठे सो गया। अनुज खाना लेकर आया था। सुनिधि की तबीयत खराब होने से अनुज उसे ओल्ड एज होम ही छोड़ कर आया। उसका ख्याल रखने के लिए बस दो नौकर थे, बाकी सारे लोग अपने अपने घर जा चुके थे। अनुज ने अमर को जगाया और खाना खिलाया। काफ़ी देर तक अनुज उनके साथ बैठा रहा और फिर अमर के कहने पर वापस ओल्ड एज होम चला आया। अमर वहीं बेंच पर लेट गया। सुबह आँख खुली तो डॉक्टर से सुमी के बारे में पूछा। डॉक्टर ने मुस्कुरा कर कहा, उन्हें कल रात ही होश आया था, बस आप सो रहे थे इसलिए जगाया नहीं, आप जाकर मिल सकते हैं। अमर की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। वह तुरंत आईसीयू में आया। सुमी को देखकर उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई थी। वह उसके पास आकर बैठा और उसका हाथ थाम कर कहा, अब कैसी तबीयत है सुमी? ठीक है, सुमी ने कहा। ईश्वर का लाख लाख शुक्र है तुम्हें कुछ नहीं हुआ। मुझे माफ़ कर दो सुमी, मैंने तुम्हारी बात का भरोसा नहीं किया और तुम मेरे बेटों की साजिश का शिकार हो गई। मैं उन्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा सुमी, कभी नहीं। वो लोग कभी खुश नहीं रहेंगे, अमर ने नफरत से कहा। ऐसा मत कहो अमर। नहीं सुमी, मैंने आज तक उनकी हर गलती को माफ़ किया, लेकिन अब नहीं। उन्होंने नफरत की हद पार कर दी। इस बार मुझे मारने तक को तैयार हो गए, अमर ने दुख के साथ कहा। अमर, उन्होंने जो किया उसके लिए उन्हें शायद भगवान भी माफ़ ना करे, लेकिन तुम कर देना, क्योंकि माँ बाप की बद्दुआ बहुत बुरी होती है, सुमी ने कहा। सर, इनकी दवाइयों का टाइम हो गया है, नर्स ने आकर कहा तो अमर ने दवाइयों का ट्रे लाकर कहा, मैं दे देता हूँ। अमर सुमी का काफ़ी ख्याल रख रहा था। उसे दवा देना, खाना खिलाना, उसका ख्याल रखना सब वह अकेले ही कर रहा था और ये सब देखकर अनुज सुनिधि को बहुत अच्छा लग रहा था। दो दिन बाद सुमी को डॉक्टर ने घर जाने की परमिशन दे दी। डॉक्टर जब डिस्चार्ज फाइल बना रहा था तो सुमी ने उससे कहा, मेरी जान बचाने के लिए शुक्रिया डॉक्टर। शुक्रिया मुझे नहीं बल्कि अपने पति से कहिए, जिन्होंने दिन रात आपकी इतनी सेवा की और आपको पहले जैसा बना दिया।
हमने तो आपकी जान बचाई है, लेकिन आपका ख्याल रखने में उन्हीं का हाथ है। आप बहुत किस्मत वाली हैं, इस उम्र में जहाँ हम सफ़र साथ छोड़ देते हैं, वहीं ये आपके पति हर वक्त आपके साथ रहे। मैंने दवा लिख दी है, कोई भी परेशानी हो तो आप आकर मिल लेना, टेक केयर। कहकर डॉक्टर चला गया, लेकिन पीछे छोड़ गया हैरान सुमी को। अमर के लिए उसके मन में प्यार और इज्जत और बढ़ चुकी थी। अनुज ने हॉस्पिटल का सारा बिल चुकाया और सबके साथ ओल्ड एज होम चला आया। अगले दिन अमर ने अनुज से हमेशा के लिए वहाँ से जाने की बात कही तो अनुज ने कहा, क्यों अंकल, क्या अभी आपका घर नहीं है? ऐसी बात नहीं है अनुज, इस शहर से अब मैं भर चुका हूँ, साथ ही यहाँ रहूँगा तो अपने बच्चों का किया भूल नहीं पाऊँगा। सुमी को भी एक सहारे की ज़रूरत है और उसे क्या बल्कि मुझे भी, इसलिए मैं सुमी को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ, अमर ने कहा। लेकिन आप कहाँ जाएंगे अंकल? सुनिधि ने बेचैन होकर कहा। भूल गए मेरा गांव, वहाँ का घर, वहाँ अब भी हमारे रहने के लिए जगह है। एक बार फिर सब शुरू से शुरू करेंगे, अमर ने मुस्कुरा कर कहा। लेकिन अंकल, अनुज ने कहना चाहा तो अमर ने उसके दोनों हाथों को थाम कर कहा, तुम दोनों ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है बेटा, तुम्हें देने के लिए मेरे पास सिर्फ आशीर्वाद है, हमेशा खुश रहो। लेकिन मुझे आपसे कुछ चाहिए, सुनिधि ने कहा। बताओ क्या चाहिए? अमर ने कहा। आप और सुमी आंटी शादी कर लीजिए। आपने कहा ना कि उन्हें सहारे की ज़रूरत है, तो एक औरत की ज़िंदगी में पति से बड़ा हमदर्द कोई नहीं होता। बस इतनी सी बात मान लीजिए हम लोगों की। आप दोनों का प्यार पवित्र है और हमेशा पवित्र ही रहेगा, सुनिधि ने कहा तो अमर ने उसे सीने से लगाते हुए कहा, पगली, हम लोग ज़रूर आएंगे तुमसे मिलने, जब ये नन्ही सी जान इस दुनिया में आएगी। अपना ख्याल रखना और खूब पौष्टिक खाना खाना। अनुज भी उनके गले लगा और कहा, आप दोनों भी अपना ख्याल रखना। अमर ने सुमी से अपने मन की बात कही तो सुमी ने मान लिया। वो अमर को आज भी उतना ही चाहती थी, उसे ना नहीं कह पाई। दोनों ने शादी कर ली और अमर के गांव चले आए। कुछ ही महीनों में सब अच्छा हो गया। अमर ने अपने आधे खेतों को बेचकर उसके पैसों से घर की मरम्मत करवाई और बाकी पैसों से एक डेयरी फार्म खोल लिया। गांव के लोगों को उसमें रोज़गार भी मिल गया और अमर का काम भी चल पड़ा। सुमी ने भी घर के बाहर बगीचे में सब्जियां उगाना शुरू कर दिया। गांव में वह सबको अपनी मुगाई सब्जियां मुफ्त में बड़े ही प्यार से दे दिया करती। अमर और सुमी के मृदुल स्वभाव के कारण सभी लोग उनका सम्मान करते थे और हर वक्त उनकी मदद के लिए तैयार रहते थे। महीनों गुजर गए, अमर शहर नहीं गया। उम्र के आखिरी पड़ाव में दोनों एक दूसरे के साथ थे और खुश थे। एक सुबह सुमी ने अमर से अपने साथ मंदिर चलने को कहा। उसने मंदिर के बाहर बैठने वाले भूखों लोगों के लिए घर में खाना बनाया और लेकर मंदिर चली आई। दर्शन करने के बाद अमर और सुमी दोनों सीढ़ियों पर बैठे उन गरीबों को खाने के पैकेट दे रहे थे। जैसे ही अगला पैकेट देने के लिए अमर ने हाथ उठाया, उसकी आंखें हैरानी से फैल गई। सामने विकास बैठा था, फटे हाल आंखें, खाली मुंह चिपका हुआ और शरीर बेजान। पास ही में रवि बैठा था। अमर को वहां देख विकास ने भरे हुए स्वर में कहा, पापा आप यहाँ?
सुमी ने उन्हें देखा तो दोनों को वहाँ से उठाकर मंदिर के बरामदे में ले आई। अमर भी उनके साथ चला आया। सुमी ने उन्हें खाने को दिया तो दोनों खाने पर ऐसे टूट पड़े। उन्हें खाता देखकर लग रहा था जैसे वे लोग काफ़ी दिनों से भूखे हैं। अमर ने देखा तो उनकी आँखों में आँसू भर आए। सुमी ने दोनों से इस हालत के बारे में पूछा तो विकास ने बताया कि कैसे उसके साले निवास ने धोखे से सारा पैसा और जायदाद हड़प लिया। उनकी कंगाली देखकर पत्नियाँ अपने अपने बच्चों को लेकर चली गई। घर, नौकरी, पैसा, रुतबा सब चला गया और दोनों दर दर की ठोकरें खाते यहाँ वहाँ भटकते रहे। उनकी कहानी सुन सुमी को उन पर दया आ गई। उसने अमर से कहा कि वह उन्हें अपने साथ रख ले। अमर ने कुछ नहीं कहा और वहाँ से चला गया। सुमी दोनों को घर ले आई। दोनों को रहने को जगह और खाने को दिया। दोनों लड़के अपने किए पर बहुत शर्मिंदा थे। उन्होंने अमर के पैर पकड़ लिए और फिर माफ़ी मांगने लगे। अमर का भी दिल पिघल गया। दोनों लड़के वहीं रहकर डेयरी पर काम करने लगे। उनमें आए बदलाव देखकर अमर भी हैरान था। दोनों मेहनत से अपना काम करते, अमर की बात सुनते, उसकी सेवा करते, बिना अमर की इजाज़त के कुछ नहीं करते। डेयरी का सब हिसाब किताब अमर को सौंपते। उन्हें इस तरह देखकर अमर को बहुत खुशी हुई। उन्होंने दोनों बहुओं और बच्चों को भी अपने पास बुला लिया। दोनों बहू भी अमर और सुमी के पैरों में आ गुरी और अपनी गलतियों की माफ़ी मांगने लगी। अमर का उजड़ा हुआ घर फिर बस गया। सभी हँसी खुशी रहने लगे। पर न जाने क्यों अमर को हमेशा एक कमी खलती रहती थी। एक शाम उसे खत मिला कि सुनिधि को बेटा हुआ है और उसके जन्मोत्सव में अमर और सुमी को बुलाया है। अमर और सुमी ढेर सारे तोहफे लेकर वहाँ पहुँचे तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। ओल्ड एज होम के सभी सदस्य वहाँ मौजूद थे। सब इस जन्मोत्सव में आए थे। अमर और सुमी सबसे मिले। सब अपने अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी जी रहे थे। सबने अनुज और सुनिधि के बेटे को तोहफे और आशीर्वाद दिया। कितने महीनों बाद सब साथ थे। सबने जश्न मनाया, खूब बातें हुई। मोहन और जगन तो अमर को बहुत छेड़ रहे थे कि आखिर उसने सुमी से शादी कर ही ली। अगली सुबह सभी एक एक करके वापस निकल गए। सबके बाद अमर और सुमी भी चले गए। अनुज और सुनिधि अपने बच्चों को गोद में लिए उदास से बरामदे की सीढ़ियों पर बैठे थे। उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। चलते चलते अमर रुका तो सुमी ने कहा, क्या हुआ? ऐसा लग रहा है जैसे कुछ छूट गया है। हमारी असली खुशी गाँव में नहीं, इस ओल्ड एज होम में है। सुमी उन बच्चों के साथ, उन हम उम्र दोस्तों के साथ। आज सुमी लौट चलते हैं वापस अपनी उसी दुनिया में, अमर ने बेचैन होकर कहा। चलो, सुमी ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ अमर की ओर बढ़ा दिया और दोनों वापस लौट आए। उन्हें देखते ही अनुज और सुनिधि के चेहरे की मुस्कान लौट आई। अमर और सुमी उनके पास चले आए। कुछ देर बाद देखते हैं कि एक एक करके बाकी सभी सदस्य भी लौट आए। अनुज और सुनिधि खुश भी थे और हैरान भी। तुम सब लोग वापस क्यों चले आए? अमर ने कहा। अब हम सब यहीं रहेंगे साथ साथ, जगन ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ भाई अमर, क्योंकि ज़िंदगी का असली सुख अपनों के साथ है, मोहन ने कहा। सभी मुस्कुरा उठे।
अनुज गेट के पास आया और ओल्ड एज होम का बोर्ड हटाकर फेंक दिया, क्योंकि ये घर अब घर था, वृद्धाश्रम नहीं। यह कहानी आपको कैसी लगी आप मुझे अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली कहानी में।